Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए एक ऐसे सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे बनाने के लिए आपको हरे सब्जी की ज़रूरत नहीं है। इस रेसिपी को आप बिना प्याज टमाटर के ही बना सकते हैं। इस रेसिपी को बनाने के बाद आप नॉनवेज पनीर खाना भी भूल जाएंगे। तो आइए इस रेसिपी को बनाते हैं। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच ये पीली वाली सरसों ली है। आपके पास नहीं है तो आप काली वाली सरसों भी यूज कर सकते हैं। चार हरी मिर्च ली है यहाँ पे, दस से बारह काली मिर्च के दाने लिए हैं, बारह से पंद्रह लहसुन की कलियाँ ली है, साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड किया है और थोड़ा सा यहाँ पे हरा धनिया ऐड किया है जो कि डंठल के साथ ही मैंने ऐड किया है। और थोड़ा सा पानी ऐड करके आप इसे ग्राइंड करके रख लें। तो यहाँ पे ये हमारा मसाला पीस के रेडी है। तो अभी हम इसे एक साइड पे रख देंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल। बाउल में मैं ऐड कर रही हूँ दो कप soyabean, जिसे कि हम सोया बड़ी भी बोलते हैं। तो आज ये जो टेस्टी और हेल्दी सब्जी हम soyabean बेसन से बनाएंगे। और यहाँ पे मैंने गर्म पानी इसमें ऐड किया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसे ढक के पाँच से छः मिनट के लिए इसे फूलने देंगे। छः मिनट हो चुके हैं और अभी मैंने इसे चेक किया है। आप देख सकते हैं कि soyabean जो है वो डूब चुकी है पानी में, मतलब ये अच्छे से फूल चुकी है। तो अभी हम अच्छे से निचोड़ के इसके सारे पानी निकाल देंगे और इसे एक प्लेट में रख लेंगे। और अभी यहाँ पे सारे soyabean को मैंने निकाल लिया है पानी से और एक मिक्सर पॉट में इसे डाल के हमें पीस लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने वन बैच पीस लिया है और आधा जो अभी soyabean है उसे भी मैं इसी तरह से पीस लूँगी। ये बहुत आसानी से पीस जाती है फ्रेंड्स, एकदम दिख रहा होगा आपको कि जैसे ये कीमा बन चुका है। और अभी यहाँ पे सारे soyabean पिस चुकी है। तो इस टाइम पे हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो अभी मैंने इसमें ऐड किया है आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और जो हमने हरा मसाला पीसा है उसमें से मैं एक बड़ा चम्मच इसमें ऐड कर रही हूँ। साथ में थोड़ा सा नमक ऐड किया है, एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर ऐड किया है। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चार बड़े चम्मच बेसन। तो बेसन और soyabean से मिलके जो हमारी आज सब्जी बनेगी वो काफ़ी टेस्टी बनेगी और soyabean में इससे अच्छी बाइंडिंग भी हो जाएगी, हमारा डो बहुत अच्छा सा बनेगा। तो अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे अभी हम इसे बिना पानी डाले ऐसे ही गूँथेंगे तो आप देखेंगे कि ये आटे के जैसा बहुत अच्छा सा एक डो बन जाएगा। तो यहाँ पे इसे मैंने मिक्स किया है, लेकिन आप देख सकते हैं ये थोड़ा मुझे गीला लग रहा है। तो इस टाइम पे मैं दो बड़े चम्मच बेसन फिर से ऐड की हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और ये हमारा डो रेडी है। और अभी मैंने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और ये जो डो है उसके तीन पार्ट कर लिए हैं। और हाथों पे घुमाते हुए स्मूथ पहले हम इसका एक बॉल बना लेंगे और उसके बाद आप देखें मैं इसे हाथों पे ही दबाते हुए छोटे से पूरी के साइज़ का इसे बना लिया है और इसे हमें मोटा ही रखना है। और अभी मैंने यहाँ पे एक पेंसिल ली है जिसे मैंने वायल से ग्रीस कर लिया है और इसे हम इस तरह से डालेंगे और इसे जो पूरी है उसे हम मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद हम इसे अच्छे से ऊपर से स्मूथ करेंगे। तो यहाँ पे जो पेंसिल है उसे हमें पीछे रखना है और ये जो डो है हमारा सोयाबीन और बेसन का उसे हम आगे की तरफ थोड़ा सा फैलाएंगे। देखिए इस शेप में हमें बनाना है और अभी मैंने पेंसिल को निकाल दिया है। तो हमें इसी शेप में रखना है क्योंकि जब हम इसे कट करेंगे तो आप देखेंगे कि इसका शेप मछली के पीस की तरह हो जाएगा। और अभी मैंने एक पैन में पानी बॉयल होने के लिए डाल दिया था और पानी यहाँ पे बॉयल हो चुकी है। तो इस टाइम पे सारे पीसेज को हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इसे डालने के बाद हम छः से सात मिनट इसे पका लेंगे। और यहाँ पे आप जो मैंने ये पीसेज बनाए हैं ये छोटे बड़े बनाए हैं, आप अपने हिसाब से बना सकते हैं जितना बड़ा आप बनाना चाहते हैं। मैं हर पीसेज को छोटे बड़े रखना चाह रही थी इसलिए मैंने ये अलग-अलग शेप में बनाया है। दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो अभी मैं इसे पलट दे रही हूँ और फिर से इसे ढक दूँगी। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें फ्रेंड्स। और यहाँ पे छः से सात मिनट हो चुके हैं और अभी हम इन पीसेज को एक प्लेट में निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं कि इसका साइज भी बड़ा हो चुका है। तो अभी मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और इसे थोड़ा ठंडा होने दें। और अभी ये पीसेज ठंडे हो चुके हैं तो हम इसे कट कर रहे हैं। तो यहाँ पे इसे काटने के लिए आप तेज़ धार वाली चाकू का यूज करें फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए जब मैंने इस चाकू से कट किया है तो ये टूटने लगा है। तो अभी मैंने यहाँ पे लिया है ये ऐसी पतली धार वाली चाकू और इससे मैंने कट किया है और आप देख सकते हैं कितना स्मूथ हमारा पीस कट रहा है, बिल्कुल मछली के पीसेज की तरह लग रहा है, छोटा बड़ा। तो यहाँ पे अभी हम करेंगे इसे सेलो फ्राई। सेलो फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन में ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए और ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुकी है। तो इस टाइम पे पीसेज को मैंने इसमें ऐड कर दिया है और यहाँ पे मैंने सरसों तेल का यूज किया है। आप जो भी तेल यूज करते हैं वो कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे अभी नीचे से ये थोड़ी सी गोल्डन हो चुकी है तो अभी मैंने इसे पलट दिया है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी ये पीसेज टूट नहीं रहे हैं, बहुत अच्छे से फ्राई हो रही है और एकदम लग रहा है कि ये फ्राइड फिश है। तो यहाँ पे ये फ्राई हो चुकी है तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। आप चाहें तो इसे इस तरह से भी चटनी के साथ खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। अभी हम बनाएंगे ग्रेवी। ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने जो ये पीसेज फ्राई किए थे उसके ऑयल भी इसमें ऐड कर दिए हैं और साथ में दो बड़े चम्मच ऑयल और ऐड किए, पूरा छः बड़े चम्मच ऑयल लिए हैं। साथ में एक छोटी चम्मच सरसों ली है और सरसों चटक चुकी है तो एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है और उसी के साथ में हमने जो हरा मसाला पीस के रखा था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसे हमें भुनना है। तो यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से हमारी सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा। साथ में मैंने इसमें ऐड किया है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर।
इन सब चीज़ों को भी मैंने मिक्स कर दिया और साथ में मैंने नमक भी ऐड कर दिया। नमक डाल के मसाला भुनने से बहुत अच्छे से मसाला हमारा भुनता है। और अभी हम इसे ढक देंगे और ढकने के बाद थोड़ी थोड़ी देर पे हम ढक्कन हटा के इसे चलाते रहेंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन से चार बार मैंने ऐसे ही इसे ढक्कन हटा के भुना है और यहाँ पे हमारा मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ ढाई कप पानी। पानी आप अपने हिसाब से ऐड करें जितनी ग्रेवी आप रखना चाहते हैं। और इस सब्जी को हमने बिना टमाटर के बनाया है तो इसमें खटास के लिए मैं ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। साथ में मैंने ऐड किया आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी। और बस हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक से दो मिनट इसे पकने देंगे। तो गैस की फ्लेम को आप मीडियम रखें फ्रेंड्स। और इसे मैंने ढक भी दिया था और यहाँ पे आप देखें कि अच्छे से उबल चुकी है। तो इस टाइम पे जो सब्जी के पीसेज हमने फ्राई करके रखे हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है फ्रेंड। लो फ्लेम पे इसे दो मिनट तक ऐसे ही पकने दें और साथ में मैंने यहाँ पे हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। और अभी दो मिनट हो चुके हैं, गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इसे ढक के पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। और यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और मैंने अभी ढक्कन हटाया है और आप इसके कलर को ही देख के समझ सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी बनी है। किसी भी नॉनवेज या पनीर से बिल्कुल भी कम नहीं लग रही है। और यहाँ पे देखें मैंने इसे तोड़ के दिखाया है आपको कि ये अंदर से कितनी सॉफ्ट बनी है। तो आप इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.